नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ बात करने वाला हूं FII DII का डेटा, अमेरिका का बाजार, GIFT Nifty, भारतीय बाजार और स्टॉक्स जो कलेक्शन में रहेंगे। शॉर्ट और सिंपल लैंग्वेज में समझने की, जानने की कोशिश करते हैं एक एक करके सारे पॉइंट्स को। तो शुरुआत करना चाहूंगा अपने भारतीय बाजार के साथ, जहां पे आज पूरे दिन के दौरान एक अच्छी तेजी बनी रही, लेकिन बाईस पांच सौ अपने आप में बड़ा हर्डल बना। बाईस पांच सौ का लेवल जो था वो बाजार ऊपर में क्रॉस करने के लिए तैयार ही नहीं था। इनफैक्ट बाईस पांच सौ से ऑलमोस्ट चालीस पॉइंट नीचे ही रहे हम मैक्सिमम टाइम। बाईस चार सौ पचास, चार सौ साठ, चार सौ चालीस, चार सौ पचास, इस रेंज में ही बाजार पूरे दिन घूमते रहे। अगर आप एग्जैक्टली देखें तो हम लोग एक बजे बाईस चार सौ चालीस पे थे और उसके बाद बाजार ने केवल तीस पॉइंट के अंदर पूरे के पूरे ढाई घंटे बिताए हैं। तीस पॉइंट में निफ्टी में, निफ्टी तीस पॉइंट के दायरे में घूमता रहा ढाई घंटे तक, पूरा सेकंड हाफ वहीं घूम गया, कहीं मूवमेंट नहीं आई। मॉर्निंग में आपके लिए बाईस पांच सौ उनतीस का एक बार फिर फ्रेश लाइफ हाई जरूर लगा, लेकिन उसको वापस टेस्ट भी नहीं करा पूरे दिन के दौरान। और अगर आप पॉजिटिविटी देखें तो वो ये कि हम बाजार में ज्यादा नीचे भी नहीं गए, लेकिन बाईस पांच सौ हर्डल है। मैंने जो आपके लिए लगभग साढ़े तीन बजे वाली वीडियो बनाई थी, तीन बजे शूट करी थी, उसमें मैंने क्लियरली बोला था अगर हम बाईस पांच सौ के ऊपर नहीं निकलते हैं बंद होते होते तो हम बाईस तीन सौ पचास तीन सौ की तरफ जाएंगे, क्योंकि फिर बाईस पांच सौ हमारे लिए इस, इस एक्सपायरी तक एक बड़ा हर्डल के रूप में सामने आएगा, वो पार नहीं होगा जल्दी से। जब वीक के पहले दिन जहां सब कुछ पॉजिटिव है हम लोग उसे पार नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर इस वीक वो लेवल पार नहीं होगा। तो अब यहां पे अगर अमेरिका के बाजार की बात करूं तो ये ऐसे संकेत दे रहे हैं कि व्यू हमारा ठीक था, क्योंकि अमेरिका इस समय ढाई सौ पॉइंट नीचे है। ढाई सौ पॉइंट नीचे ये बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात यह है कि डे लो पे ट्रेड कर रहा है। तो ये थोड़ा सा नेगेटिव दिख रहा है मेरे को इस समय डाउ जोन्स की तरफ से जो नेगेटिविटी आ रही है। बाकी यूएस मार्केट कैसा ट्रेड करता है एक बार देखते हैं। Nasdaq index flat to negative है, एस एम पी फाइव हंड्रेड एक तिहाई परसेंट नेगेटिव है, रसल टू थाउजेंड लगभग एक परसेंट नेगेटिव है। तो अमेरिका में तो नेगेटिविटी छाई हुई है। अमेरिका का कोई आज नया फाइनेंशियल ईयर शुरू नहीं हुआ है, कहीं आप सोचो कि हमारा तो फाइनेंशियल ईयर बहुत तंगड़ा रहा और अमेरिका का बहुत खराब। उनका एक जनवरी को स्टार्ट होता है और वो अच्छा ट्रेडिंग सेशन था, ठीक है जी। तो अपना ही खराब, अपना शानदार है और अमेरिका का आज का ट्रेडिंग सेशन खराब है, उनका नॉर्मल ट्रेडिंग सेशन है। यूरोपियन मार्केट्स देखें तो वहां पे सब कुछ ठीक ठाक है, कुछ खराब नहीं है, बट फ्लैट है। और एशिया पैसिफिक निक्कई डेढ़ परसेंट नीचे है, चालीस हजार के नीचे आ गया है निक्कई, तो निक्कई में ऊपर से अच्छी खासी सेलिंग आ गई है। शंघाई एक परसेंट ऊपर है और हैंगसेंग भी लगभग एक परसेंट की तेजी दिखा रहा है। तो यहाँ पे ग्लोबल मार्केट देखें तो यूएस को छोड़ के ज्यादातर चीजें पॉजिटिव ही हैं, बट हमारे को फॉलो यूएस को ही करना है, तो यूएस नेगेटिव है, that means हमारे लिए थोड़ी नेगेटिविटी है। इसी के चलते अगर आप GIFT Nifty को देखें तो वो लगभग नब्बे पॉइंट नीचे दिख रहा है। हालांकि ले, लेवल्स के टर्म्स पे देखोगे आप तो आपको लगेगा बाईस पांच सौ के ऊपर है, बट ओवरऑल मैं ये कहूंगा कि नीचे ही दिख रहा है मेरे को।
अब आ जाते हैं अगले पैरामीटर पे FII DII का डेटा। बहुत छोटे लेवल पे काम हुआ है आज पहले दिन। FII की बात करें तो 8,800 करोड़ की बाइंग, जिसके सामने 9,340 करोड़ की सेलिंग, नेट फिगर आता है लगभग 522 करोड़ की सेलिंग का। DII की बात करें तो दस हजार एक सौ तिरानवे करोड़ की बाइंग करी है इन्होंने और सेलिंग करी है 9,000 करोड़ की, नेट फिगर आ रहा है 1208 करोड़ की बाइंग का। तो छोटा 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 डेटा था, बट दोनों तरफ से देखें तो पॉजिटिव ही है, क्योंकि DII ने 1200 करोड़ खरीदा है, FII ने 500 करोड़ बेचा है, तो नेट पॉजिटिव ही मानेंगे। निफ्टी लेवल्स के हिसाब से मैं आपके साथ डिस्कस करूं तो मेरे को लगता है बाईस चार सौ, देन बाईस तीन सौ पचास एंड देन बाईस तीन सौ मैक्सिमम लेवल हमारे लिए डाउनसाइड दिख रहा है इस समय। बाईस तीन सौ के नीचे मेरे को बाजार नहीं दिखता है, लेकिन बाजार अगर नेगेटिव देखना है तो वो बाईस दो सौ के नीचे होगा और बाईस हजार के नीचे फुल्ली नेगेटिव मानूंगा, जिसके संकेत अभी तो दूर दूर तक नहीं आ रहे हैं। तो बाय ऑन डिप्स ही रखना है, बाईस तीन सौ तक बाजार में ये व्यू बनाना है। होप आपको ये पूरी मार्केट की स्ट्रेटेजी और चाल समझ में आ गई होगी। और बाईस पांच सौ इनकेस जैसे ही क्रॉस हो जाए इस वीकेंड से पहले, इस एक्सपायरी से पहले यानी थर्सडे से पहले, तो आप ये मान के चल सकते हो 200 पॉइंट एडिशनल ऊपर जाने के लिए बाजार तैयार है बाईस तीन सौ, बाईस सात सौ तक। ये आपके लिए एक और अपडेट। अब स्टॉक स्पेसिफिक बात करूं तो ऑटो इंडस्ट्री आज पूरे फोकस में थी, जहां पे उनकी तरफ से ऑटो सेल्स नंबर आए हैं जो कि नेगेटिव साइड पे आए हैं। Post market TVS motor, Hero MotoCorp भी अपने नंबर्स पेश करता हुआ दिख रहा है, जो मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं। हीरो मोटोकॉर्प चार लाख नब्बे हजार टोटल यूनिट सेल करी है, पांच लाख उन्नीस हजार के सामने ईयर ऑन ईयर बेसिस, तो घट के आया ये नंबर, और अनुमान पांच लाख चालीस हजार का था, तो बहुत खराब नंबर पेश करे हैं हीरो मोटोकॉर्प ने। मेरे को लगता है ये इस, इस आंकड़े के बाद दो परसेंट कल गया, दो परसेंट टूटना चाहिए कम से कम। टीवीएस मोटर्स की बात करें, three lakh fifty four thousand five ninety two units बेची है इसने मार्च में। अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपेयर करो तो <clears throat> three lakh seventeen thousand one fifty two units के सामने थ्री फिफ्टी फोर यूनिट आई है, and month on month three sixty eight unit के सामने थ्री सिक्सटी एट लाख है, ठीक है, थ्री फिफ्टी फोर यूनिट आई है, यानी कि मंथ ऑन मंथ घटी है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे घड़ी, बढ़ी है, बट नेगेटिव है ये नंबर भी। क्यों? क्योंकि अनुमान three lakh sixty seven thousand units का था, तो अनुमान के सामने यहां भी थोड़ी गिरावट ही आई है, बट ज्यादा गिरावट नहीं है, इसलिए मेरे को लगता है ये भी एक दो, वैसे हाई बीटा स्टॉक है, दो परसेंट ये भी जा सकता है। और स्टॉक्स की बात करूं तो मारुति सुजुकी की तरफ से कुछ और अपडेट आई है। Company's production volume at 1.67 lakh unit versus 1.54 lakh unit, तो प्रोडक्शन लेवल बढ़ गया है साल दर साल कंपनी का। Total passenger, passenger vehicle production volume at 1.63 lakh unit versus 1.51 lakh unit year on year basis. Passenger car production volume, passenger car production volume घटा है, बाकी सब बढ़ा है। आगे आप सभी के साथ बात करूं तो रिलायंस की तरफ से अपडेट है। Company says A D I L, जेनुल, जे, चैनुल भाई इंडिपेंडेंट डायरेक्ट, अच्छा इनमें independent director of the company cease to be a director, तो मैनेजमेंट में कुछ चेंज आ रहा है। आगे बात करें अगर तो एनटीपीसी की तरफ से भी कुछ अपडेट है, सीमैक, एनटीपी, एनएमडीसी, साउथ इंडियन बैंक और अतुल ऑटो के नंबर्स भी आए हैं, ये भी देख लेते हैं। इसके नंबर अच्छे दिख रहे हैं क्योंकि आप मंथ ऑन मंथ देखें और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हल्की डिप है, लेकिन मंथ ऑन मंथ काफी बड़ा जंप है। तो ये सारे के सारे स्टॉक्स थे जो कल आपको रडार पे रखने चाहिए, जहां पे बड़ा एक्शन हो सकता है। होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.